छत्तीसगढ़ में नक्सलियों का आतंक लंबे समय से कायम है। कई बार सरकार और नक्सलियों के बीच में संवाद का प्रयास किया गया, लेकिन हमेशा इस संवाद विफल साबित हुआ है। अब इसी बीच राज्य के उप मुख्यमंत्री और गृहमंत्री विजय शर्मा ने बड़ा बयान दिया है। बता दें कि गृहमंत्री विजय शर्मा ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कहा कि नक्सली अगर सामने नहीं आ सकती तो मैं वीडियो कॉल के माध्यम से बात करने के लिए तैयार हूं। नक्सली लोकतंत्र को खत्म करना चाहते हैं। इसी क्रम में उन्होंने कहा कि नक्सलियों के समक्ष वीडियो कॉल के जरिए शांति वार्ता करने का प्रस्ताव रखा गया है। रायपुर से भोलेश मिश्रा की रिपोर्ट।
नक्सलियों को तो और पत्र जारी करने चाहिए, उनसे पूछ, उनको ये भी जारी करना चाहिए कि भैया गांव-गांव में स्कूल खुलने दें, जंगलों के अंदर जो लोग रहते हैं उन नौजवानों से नारायणपुर जाकर के उस दिन मैं मिला हूं अबूझमाड़ के लोगों से, वह भी चाहते हैं कि हम बम्बई में हीरो बनकर आएं, वह भी ये चाहते हैं कि हमको हमारे गांव की उन्नति हो। क्यों रोक कर बैठे हैं सारी बातों को? यही तो हम जानना चाहते हैं, क्यों रोक कर बैठे हैं? सारा विकास अवरुद्ध हो जाता है, वो पूरी जनता बंधक के नाते है। मैंने कहा, मैंने कहा वीडियो कॉल पर भी मैं बात करने को तैयार हूं। मैंने ये कहा भाई सामने नहीं आ सकते हैं तो वीडियो कॉल पर मैं तैयार हूं। मसला ये है, कारण तो बताएं, मैं नहीं, आप बात कर लीजिए, मैं आपसे कहता हूं आप बात कर लीजिए, पूछिए तो कारण क्या है विकास को अवरुद्ध करने का? कौन सी ऐसी सरकार है जो शोषित करती है लोगों को? बताएं कोई। लोकतंत्र है भाई, लोकतंत्र है। लोकतंत्र में राजनीतिक पार्टियां होती हैं, सरकारें बनती हैं और उसी तरीके से चलता है। सब शासन चलाने का सबसे अच्छा तंत्र दुनिया में लोकतंत्र है। आपको राजतंत्र चाहिए पुराना वाला? आपको चीन जैसी व्यवस्था चाहिए माओवादियों की, कम्युनिस्टों की? नहीं चाहिए ना। क्या चाहिए? लोकतंत्र चाहिए ना। ऐसे स्वतंत्रता से आप मुझसे पूछ सकें और मैं निर्भीकता से आपके साथ बात कर सकूं, यह लोकतंत्र है भाई। उस लोकतंत्र को खत्म कर देना चाहते हैं। माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने सदन में कहा है कि सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेंगी बिगड़ेंगी, देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए।